Hello students, welcome to Fundoo Tutor. I am Diksha and today we are going to talk about effect of change of pressure. अगर हम pressure को इंक्रीज करते हैं या डिक्रीज करते हैं तो क्या इफ़ेक्ट्स पड़ते हैं स्टेट्स ऑफ मैटर पे, राइट right? तो पहले हम बात करेंगे अगर हम pressure को इंक्रीज करते हैं, बढ़ा देते हैं। जैसे हमारे पास ये है सिरिंज, यहाँ पे अगर अगर हम यहाँ पे एयर को लेते हैं, एज we know जो gas होती है वो हाईली कंप्रेसिबल होती है। तो यहाँ पे मैंने इसको सील कर दिया, इतना वॉल्यूम इसने लिया हुआ है। अब मैं इसको अगर pressure, अगर मैं इसको कंप्रेस करने का क्या मतलब होता है, pressure अप्लाई करना। मैं यहाँ पे pressure अप्लाई कर रही हूँ और ये बहुत ज़्यादा कंप्रेस हो गई है, बहुत ही ज़्यादा कंप्रेस हो गई है। तो इसके पीछे क्या चीज़ हो रही है, मैं pressure अप्लाई कर रही हूँ, वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है। जितना ज़्यादा मैं pressure अप्लाई कर रही हूँ उतना वॉल्यूम कम कर हो रहा है। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि जब जब pressure बढ़ेगा तब तब वॉल्यूम जो है वो कम होगा, राइट। जैसे अगर हम बात करें, अगर आपका एग्ज़ाम है, ठीक है, एग्ज़ाम हॉल में गए, एग्ज़ाम है, तो वहाँ पे क्या होगा, आपको इतना ज़्यादा pressure होगा, दिमाग पे इतनी टेंशन होगी कि जो आपका दुश्मन है ना, ठीक है, जहाँ जिसको आप बुलाते भी नहीं हो, एग्जाम्स में होती है ना ये चीज़ कि अगर हमने दो तीन दिन बाद में एग्जाम्स हैं, ठीक है, आपको कोई नोट्स नहीं मिल रहे, तो अगर आपने क्लास के किसी बच्चे को कभी बुलाया भी नहीं होता ना, आप उससे भी मैसेज कर देते हो कि यार इसके नोट्स दे दो, ठीक है। उस टाइम मतलब व्हाट्सएप पे जो इंट्रैक्शंस होती है सबसे ज़्यादा होती हैं। जितना ज़्यादा pressure होगा एग्ज़ाम का, इंट्रैक्शंस उतनी बढ़ जाएंगी कि हाँ यार मुझे इसके नोट्स भी दे दे, वो भी बता दे, वो भी बता दे। जिनसे जो टॉपर्स होते हैं उनको सबसे ज़्यादा मैसेज आ रहे होते हैं कि हाँ यार ये भी बता दे, इसका कैसे करना है। और इवन इन एग्ज़ाम हॉल अगर तो पेपर आ गया बहुत ज़्यादा मुश्किल, ठीक है, तो आप क्या करोगे, अरे तू बता दे, तू बता दे, आपको कोई लेना देना नहीं है, आपको दोस्त है दुश्मन है, कोई लेना देना नहीं रहता। उस टाइम पे सिर्फ एक टारगेट होता है कि बस ये आंसर लिखना है, कहीं से भी लिखूं, बस इसकी चाहे चीटिंग करनी पड़े, कुछ करना पड़े, मुझे इसका आंसर लिखना है, ठीक है। अभी जिनका वो हाल होता है कि पास होने की भी उम्मीद नहीं होती, वो तो सबसे ज़्यादा होता है कि हाँ यार कोई भी बता दे, कोई लेना देना नहीं है हमको, ठीक है। वही इन molecules के साथ है कि पहले तो ये इस सपोज कर लो इतने डिस्टेंस पे ये हैं एक दूसरे के, इंटरेक्शंस इतनी नहीं है, पर जहाँ पे pressure आ गया, जहाँ पे मैंने pressure अप्लाई किया, यहाँ पे पहले molecules दूर दूर थे, मैंने क्या किया, यहाँ पे pressure अप्लाई किया, तो pressure अप्लाई करने पे वॉल्यूम कम हो गया और ये जो molecules हैं वो क्या हो गए, नज़दीक आ गए। तीन चार पाँच छः molecules हैं, ये थोड़े से इतने नज़दीक आ जाएंगे, इनका जो वॉल्यूम है वो पहले इतना था, अभी जो वॉल्यूम है वो कम हो जाएगा। Pressure increases, volume decreases, interaction जो होती हैं वो क्या हो जाएंगी, इंक्रीज हो जाएंगी। इंटरेक्शंस इंक्रीज होने का मतलब जो स्पेस है ना उसके बीच में वो कम हो जाएगी, वो डिक्रीज हो जाएगी। तो ये कहानी है जब pressure होता है इंक्रीज।
अभी हम देखते हैं कि अगर हमने बहुत ही ज़्यादा pressure अप्लाई किया gas पे, मतलब इतना pressure अप्लाई कर दिया, यहाँ पे तो मैं बोल रही हूँ कि कंप्रेस हो रही है gas, ठीक है, कंप्रेस हो रही है। अगर मैंने इतना pressure अप्लाई कर दिया, इतना pressure अप्लाई कर दिया कि वो gas से किस में कन्वर्ट हो जाए, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए, उसको मैं क्या बोल दूंगी कि अभी liquification of gas हो चुकी है, मैंने इस gas को लिक्विफाई कर दिया है, ठीक है। We know gases are compressible, हम उस पर इतना ज़्यादा pressure अप्लाई कर दे कि उसके molecules जो पहले कैसे आए थे, इतने पास आ गए थे, फिर ये इतने ज़्यादा पास आ जाएं, इतने ज़्यादा पास आ जाएं कि इनका जो स्टेट है वो gas से किस में कन्वर्ट हो जाए, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए। उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, liquification हो चुकी है गैसेस की। जैसे एक तो होता है नॉर्मल ठीक ठाक पेपर आया, तीन चार क्वेश्चन टफ आ गए। एक होता है कि पेपर इतना मुश्किल आ गया कि जो बच्चे पढ़ के भी गए थे उनका भी पास होना हो गया मुश्किल। तो अभी क्या करोगे, अगर बाहर कोई एग्ज़ाम हॉल के बाहर अगर आपका कोई दुश्मन भी एंटर किया था ना आपके साथ, आप उसको बुला नहीं रहे थे, अगर भाई वहाँ पे आ गई है कि पास होना है या दुश्मनी निभानी है, आप बोलोगे पास हो जाते हैं, अगले साल कौन फिर से पेपर देगा, इससे बेटर है आप दुश्मन को भी बुला लोगे कि हाँ मिल बांट के पेपर कर लेते हैं यार, ठीक है। अभी क्या हो गया, जो दुश्मन थे वो भी किस में कन्वर्ट हो गए, दोस्त में कन्वर्ट हो गए, ठीक है। दुश्मन भी दुश्मन, ठीक है, दुश्मन भी किस में कन्वर्ट हो गए, दोस्त में कन्वर्ट हो गए। पेपर pressure इतना ज़्यादा, इतना ज़्यादा अप्लाई कर दिया हमने, तो यहाँ पे भी वही चीज़ हुई है, pressure इतना ज़्यादा अप्लाई कर दिया कि जो molecules पहले दूर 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 थे, अब वो क्या हो गए, नज़दीक चले गए एक दूसरे के। ये थे gas में और ये किस में, दोस्ती हो गई, ये लिक्विड में कन्वर्ट हो गए। अब हम इसी चीज़ को एक्सपेरिमेंट से समझते हैं। हमारे पास एक ग्लास था, उसके बीच में gas रखी हुई, यहाँ पे आप सेम जितना यहाँ पे इसका माउथ है ना, उतना ही आप बड़ा पिस्टन यहाँ पे आपने रखा हुआ है, और इस पॉइंट से आप क्या कर रहे हो, यहाँ पे pressure अप्लाई कर रहे हो। यहाँ पे इतना वॉल्यूम इसने रखा हुआ है, इस gas का इतना वॉल्यूम है, ठीक है। अभी आप क्या कर रहे हो, यहाँ से pressure जो है वो अप्लाई कर रहे हो। जब आपने pressure अप्लाई किया, सपोज कर लो यहाँ पे molecules इतने इतने दूर थे, ठीक है, इतने दूर थे। अभी आपने pressure अप्लाई करते करते इस पिस्टन को यहाँ पे रख दिया, यहाँ तक आ गया पिस्टन। पहले ये ए पॉइंट पे था, अभी ये इस बी पॉइंट पे आ चुका है, ठीक है। Pressure हमने बहुत ज़्यादा अप्लाई कर दिया, तो अभी ये जो molecules हैं, चार ही मॉलिक्यूल शो करूँगी, ये चलो इतनी नज़दीक आ गए, उससे तो बहुत ज़्यादा नज़दीक है, ठीक है। अभी आपने extreme level of pressure apply कर दिया और ये जो पिस्टन है ऑलमोस्ट बस नीचे ही लगने वाला है, ऑलमोस्ट नीचे ही लगने वाला है, ठीक है। और यहाँ पे जो molecules हैं ना, ये इतने पास पास आ जाएंगे ना, ये तो अभी सॉलिड का बना दिया हमने, इतने भी पास नहीं रखने, लिक्विफाई करना उनको, सॉलिड में कन्वर्ट नहीं करना, ठीक है। तो इतने पास पास आ जाएंगे कि ये जो पहले gas में थे अभी किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएंगे। इस तरीके से हम इसे बता सकते हैं। Next is temperature should be low, temperature इसका लो होना चाहिए। अभी जब ये gas जो molecules हैं, ठीक है, जब ये लिक्विड में कन्वर्ट हो रहे थे, एक दूसरे के पास आ रहे थे, तो ये क्या कर रहे हैं, हीट एनर्जी को रिलीज कर रहे हैं, हीट एनर्जी को रिलीज कर रहे हैं, बाहर से temperature दे रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, आ रहा है बाहर temperature. अच्छा, जब molecules को पास में लेके आना होता है तो वो क्या करते हैं, temperature को बाहर निकालते हैं, हीट को बाहर निकालते हैं। और जब हमने molecules को दूर दूर भेजना होता था, जैसे हम जब हम temperature इंक्रीज करते थे, जो उनमें स्पेस थी वो इंक्रीज होती थी, तो अगर हम स्पेस को कम कर दें तो temperature क्या हो जाएगा, वो भी कम होगा। और temperature कब कैसे कम होगा, अगर temperature को बाहर आ जाएगा, इन अमाउंट ऑफ हीट बाहर निकलेगा। अभी उस हीट को बैलेंस करने के लिए ना हमें temperature लो रखना पड़ता है, ठीक है, ताकि वो जो हीट है हमारे उस प्रोसेस को अफेक्ट ना करे। अच्छा, अगर हम हीट को वैसे ही रखेंगे तो क्या हो जाएगा, उस प्रोसेस को अफेक्ट करेगा, लिक्विफाई करने में मुश्किल आएगी, है ना, क्योंकि temperature जैसे temperature जो बाहर है, वो जो molecules हैं वो जो एक दूसरे के पास आने की कोशिश कर रहे हैं वो उनमें रिस्ट्रिक्शन पैदा कर देंगे। इस वजह से जो हम temperature है उसको कम रखते हैं, उसको लो रखते हैं। तो अगर हमें कोई पूछे कि liquification की कंडीशन क्या है, अगर आपने liquification करनी है ऑफ gases, उसकी कंडीशन क्या है, पहले तो high pressure, pressure बढ़ाना पड़ेगा बहुत, ठीक है, और दूसरी कंडीशन क्या है, लो temperature. ये दोनों साथ में ही चलती हैं, आप सिर्फ एक pressure को बढ़ा के नहीं काम बन सकता, आपको temperature भी इसका लो रखना पड़ेगा, तभी बात बनने वाली है। नेक्स्ट is, अगर आप temperature को रेज कर दो और pressure को कम कर दो, उल्टा हो जाएगा, हमने अभी इंक्रीज pressure वाला पढ़ा है, तो इस केस में क्या होगा, इस केस में हम एग्जाम्पल लेते हैं सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड की, ठीक है, solid carbon dioxide it means dry ice. अरे अभी ड्राई आइस क्या चीज़ है, आइस क्यूब्स तो मैम सुने, ड्राई आइस क्या होती है? ड्राई आइस होती है जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को सॉलिडिफाई, जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसी को ड्राई आइस बोलते हैं। उसके पीछे दो रीज़न है। पहले तो उसको ड्राई क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड है ये सबलाइम, सब्लिमेबल, सब, सब्लिमेशन शो करती है। सब्लिमेशन क्या होती है, सीधा सॉलिड से gas में कन्वर्ट हो जाना, ये लिक्विड स्टेट में जाती ही नहीं है। सॉलिड सीधा गैस, मतलब लिक्विड में नहीं जाएगी। जो नॉर्मल आइस होती है ना हमारी, उसका क्या प्रोसेस होता है, temperature बढ़ाओगे वाटर में कन्वर्ट होगी, temperature बढ़ाओगे देन किस में कन्वर्ट होगी, उसके बाद ये कन्वर्ट होगी गैस में, वाटर वेपर्स में कन्वर्ट होगी। यहाँ पे ये जो सॉलिड आइस होती है, ड्राई आइस होती है, ये किस में कन्वर्ट हो जाएगी, सीधा के सीधा कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कन्वर्ट हो जाएगी। ये अभी इसमें ये चीज़ होगी, ठीक है। नाउ द क्वेश्चन इज, अगर हम यहाँ पे सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को अगर हमने कन्वर्ट करना है कार्बन डाइऑक्साइड में, जो हमारी गैशियस फॉर्म में होती है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? हमें कुछ नहीं करना, हमें pressure को कम करना है। Pressure कम करोगे, pressure डिक्रीज होगा और temperature इंक्रीज होगा, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, सॉलिड से गैस में कन्वर्ट हो जाएगी। सॉरी, सॉलिड से ये कन्वर्ट हो जाएगी गैस में, सॉलिड से गैस। नाउ इसको आइस क्यों बोला जाता है? आइस इसे इसलिए बोला जाता है बिकॉज ये कूल, कूलिंग इफेक्ट होता है इसका, ठीक है, इट्स वेरी कूल। तो ये क्या है, कूलिंग इफेक्ट प्रोवाइड करती है। कूलिंग इफेक्ट किसको प्रोवाइड करती है, ठीक है। फिर मैम आइस क्यों नहीं यूज़ करते? वही रीज़न है कि आइस जो है वो पानी में पहले मेल्ट होगी, उसके बाद वो गैस में मेल्ट होगी, पता नहीं उसको और temperature देना पड़ेगा। और ये जो है सीधा सॉलिड से अपना सब्लाइम होकर किस में कन्वर्ट हो जाएगी, गैस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी। इसी वजह से इसको ज़्यादा प्रेफर किया जाता है और उसकी प्रोलॉन्ग्ड कूलिंग होती है, उससे बहुत ज़्यादा ट्वाइस अमाउंट ऑफ कूलिंग होती है। That's why dry ice is use, जहाँ पे हम किसको यूज़ नहीं कर सकते, दूसरी आइस को यूज़ नहीं कर सकते, राइट। जो हमारे बायोलॉजिकल सैम्पल्स होते हैं उसमें हम नॉर्मल आइस को यूज़ नहीं कर सकते, वो तो लिक्विड हो जाएगी ना, अगर उसको थोड़ा सा भी temperature इंक्रीज हो गया वो तो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगी। बट ये जो गैस है ये मेसी नहीं करेगी, ये कि सीधा कन्वर्ट हो जाएगी। अगर temperature रेज हो भी गया तो ये सीधा कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट होगी, उस सैम्पल को ख़राब नहीं करेगी, ठीक है। तो इन सब पर्पसेज में ड्राई आइस का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। सो गाइस आज के लिए सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट में हम पढ़ेंगे इवेपोरेशन के बारे में, उसके फैक्टर्स के बारे में। Till then thank you so much.